तो फ्रेंड्स, आज की इस video में मैं आपको इस TP4056 module Ko repair करने का एक आसान तरीका बताऊंगा, जिससे आप इस मॉड्यूल को घर पर ही आसानी से रिपेयर कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये हमारा जो मॉड्यूल है वो कुछ इस तरीके की lithium ion battery को चार्ज करने में यूज़ में आता है। तो कई बार क्या होता है फ्रेंड्स, जो हमारा ये मॉड्यूल है वो ख़राब हो जाता है और आप इसे फेंक देते हो। तो आपको ये मॉड्यूल को फेंकने की गलती कभी नहीं करनी है फ्रेंड्स, क्योंकि आज की इस video में मैं आपको इस मॉड्यूल को दो से तीन रुपये में किस तरह से रिपेयर कर सकते हैं उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो HELLO FRIENDS, मैं हूं आपका दोस्त आशीष और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel science with electronics. तो फ्रेंड्स, आपको ये video पसंद आए तो प्लीज़ एक छोटा सा लाइक कर देना, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना। तो चलिए बिना किसी देरी के इस video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको इस मॉड्यूल को चेक करके दिखा देता हूं। तो यहाँ पर मेरे पास एक 5 वोल्ट का चार्जर है, तो इस चार्जर की पिन को इस मॉड्यूल पे लगा देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने इस पिन को लगा दिया, फिर भी यहाँ पर जो लाइट है वो नहीं जली। तो अब इसके आउटपुट में भी वोल्टेज चेक कर लेते हैं कि हमें इसमें कितना वोल्टेज मिल रहा है। तो अब आपको एक मल्टीमीटर लेना है और उसे आपको 20 वोल्ट डीसी पर सेट करना है। तो चलिए अब चेक करते हैं कि इसके आउटपुट में हमें कितना वोल्टेज मिल रहा है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा जो मॉड्यूल है वो आउटपुट में करीब 5 वोल्ट दे रहा है। तो हमने जो यहाँ पर चार्जर लगाया वो भी 5 वोल्ट का है और इसके आउटपुट में भी आपको 5 वोल्ट मिल रहा है। तो इसका मतलब फ्रेंड्स, हमारा जो ये TP4056 module है वो अच्छे से वर्क नहीं कर रहा। अगर ये सही होता तो आप इसके इनपुट में 5 वोल्ट देते तो आपको इसके आउटपुट में करीब 4.2 वोल्ट मिलता, लेकिन ये अभी एकदम ख़राब है। तो यहाँ पर हमें आउटपुट में वोल्टेज मिल रहे हैं फ्रेंड्स, इसका मतलब जो हमारा इस मॉड्यूल का बैटरी प्रोटेक्शन का सेक्शन है वो एकदम सही है। तो इसमें जो प्रॉब्लम है वो इसके आगे वाले सेक्शन में ही है। तो इस सेक्शन के सभी कंपोनेंट को हमें बारी बारी से चेक करना होगा। तो इसमें सभी कंपोनेंट को किस तरह से चेक करना है उसके बारे में मैं आपको डिटेल से समझाता हूँ। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, जो यहाँ पर रजिस्टर्स लगी है उसे चेक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर जो छोटे छोटे कैपेसिटर लगे हैं उसे चेक करेंगे। और ये सभी कंपोनेंट सही हुए तो लास्ट में इस आईसी को भी टेस्ट करेंगे। तो इस सभी कंपोनेंट को किस तरह से टेस्ट करना है उसके बारे में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाता जाऊंगा। तो इस सभी कंपोनेंट को चेक करने के लिए फ्रेंड्स आपको एक मल्टीमीटर लेना है और उसे आपको कॉन्टिन्यूटी मोड पे सेट कर देना है। तो सबसे पहले हम इस सभी रजिस्टर को चेक करते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आप सभी रजिस्टर को चेक करोगे तो आपको उसमें कुछ ना कुछ वैल्यू मिलती है। अगर जो भी रजिस्टर में हमें कोई भी वैल्यू नहीं मिली तो उसका मतलब जो हमारा रजिस्टर है वो ख़राब है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो हमारा जो ये रजिस्टर है उसमें वैल्यू शो हो रही है, इसका मतलब ये रजिस्टर हमारा एकदम सही है। तो इस तरह से हम सभी रजिस्टर को चेक कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो सभी रजिस्टर है वो एकदम सही है। तो अब रजिस्टर के बाद इस कैपेसिटर को भी इस तरह से चेक करेंगे। तो इस सभी कैपेसिटर में भी आपको कुछ ना कुछ वैल्यू शो होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये हमारा कैपेसिटर एकदम सही है। तो अब इसके नीचे वाले कैपेसिटर को भी चेक कर लेते हैं। अगर वैल्यू शो नहीं हुई तो आपको एक बार प्रोक्स को उल्टा करके भी चेक कर लेना है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हो ये कैपेसिटर भी एकदम सही है फ्रेंड्स। तो अब इस लास्ट में इस आईसी को चेक कर दें। तो इस आईसी को किस तरह से टेस्ट करना है उसके बारे में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ। तो इस आईसी को टेस्ट करने के लिए आपको सभी पॉइंट के ऊपर कॉन्टिन्यूटी चेक करनी होगी। तो आपको इस आईसी की कुछ लेग पर वैल्यू शो हो सकती है, लेकिन कोई भी दो लेग पर आपको बीप की साउंड नहीं आनी चाहिए। अगर बीप की साउंड आई तो इसका मतलब जो हमारी आईसी है वो ख़राब है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस आईसी की लास्ट दो लेग है उस पर बीप की साउंड आ रही है। इसका मतलब फ्रेंड्स जो ये हमारी आईसी है वो ख़राब है। तो हमें इस आईसी को चेंज करना होगा और इस आईसी की जगह पर दूसरी आईसी को लगाना होगा। तो आपको इस आईसी को किस तरह से चेंज करना है चलिए वो देखते हैं। तो इस मॉड्यूल में जो आईसी लगी हुई है वो है TP4056 IC। तो मैंने इस आईसी को ऑनलाइन मंगवाया था फ्रेंड्स, तो मुझे ये करीब तीन से चार रुपये पर पीस पड़ी थी। तो मैंने इस आईसी के अलावा बहुत सारे कंपोनेंट्स और बहुत सारा सामान भी मंगवाया था फ्रेंड्स। तो वो सभी सामान की आप अनबॉक्सिंग की वीडियो देखना चाहते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना, तो मैं उसके ऊपर एक फुल डिटेल से अनबॉक्सिंग की वीडियो बना दूंगा। तो अब ये आईसी को किस तरह से चेंज करना है चलिए मैं आपको इस video में आगे दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स इस आईसी को चेंज करने के लिए मैं इस तरीके की एक हॉट प्लेट का यूज़ कर रहा हूँ। तो अब इस मॉड्यूल को इसके ऊपर रख देंगे और इस हॉट प्लेट को ऑन कर देंगे। तो मैंने इस हॉट प्लेट को ऑन कर दिया है। अब आपको इस हॉट प्लेट को थोड़ी देर हीट होने देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा जो हॉट प्लेट है वो अच्छे से हीट हो चुका है। तो अब आपको इस तरीके की एक चिमटी लेनी है और हमारी जो आईसी है उसे निकाल देना है। तो आईसी को निकालने के बाद हमारा जो ये मॉड्यूल है उसे भी आपको हॉट प्लेट से हटा देना है, जिससे हमारा जो और कोई कंपोनेंट है वो भी ना निकल जाए। तो अब आपको इस मॉड्यूल को थोड़ी देर ठंडा होने देना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो हमारी आईसी है वो अच्छे से निकल चुकी है। तो अब इसकी जगह पर हम नई आईसी को लगाएंगे। तो इस मॉड्यूल में से हमारी जो TP4056 IC थी उसे निकाल दिया है। तो अब इस आईसी की जगह पर नई वाली TP4056 IC को लगाएंगे। तो इस आईसी को किस तरह से लगाना है फ्रेंड्स चलिए वो video में आगे देखते हैं। तो फ्रेंड्स आपको इस आईसी में डॉट दिख रहा होगा, तो आपको इस डॉट वाले हिस्से को मॉड्यूल के ऊपर की साइड कुछ इस तरीके से रखना है। तो फ्रेंड्स आपको इस आईसी को कुछ इस तरीके से ही लगाना है। अगर आप इस आईसी को उल्टा लगा दोगे तो आपकी जो ये आईसी है वो फिर से ख़राब हो जाएगी। तो इस आईसी को सोल्डरिंग करने के लिए मैं इस छोटे वाले सोल्डरिंग आयरन का यूज़ करूँगा। तो अब आपको इस आईसी को एक साइड से प्रेस करना है और इसकी सभी लेग को कुछ इस तरीके से सोल्डरिंग करते जाना है।
तो एक साइड की सभी लेग अच्छे से सोल्डरिंग हो जाए, उसके बाद आपको इस आईसी की दूसरी साइड की लेग को भी अच्छे से सोल्डरिंग कर देना है। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि हमारी जो दोनों लेग है वो आपस में शॉर्ट ना हो। तो यहाँ पर मैंने इस आईसी को इस मॉड्यूल के ऊपर अच्छे से सोल्डरिंग कर दिया है फ्रेंड्स। तो अब इस मॉड्यूल को चेक करके देखते हैं कि हमारा जो मॉड्यूल है वो अच्छे से वर्क कर रहा है कि नहीं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो जो मैंने चार्जर की पिन लगाई तो यहाँ पर जो एलईडी नहीं जल रही थी वो अच्छे से जलने लगी है। तो अब इसकी आउटपुट में भी वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक मल्टीमीटर लिया और उसे 20 वोल्ट डीसी पर सेट कर दिया है। तो चलिए अब टेस्ट करते हैं कि इसके आउटपुट में हमें कितना वोल्टेज मिल रहा है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हो कि इसके आउटपुट में हमें करीब 4.2 वोल्ट मिल रहा है। इसका मतलब फ्रेंड्स जो हमारा ये मॉड्यूल है वो अच्छे से वर्क कर रहा है। तो चलिए अब इस मॉड्यूल में एक बैटरी को चार्ज करके भी देखते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास एक लिथियम आयन बैटरी है, तो इस लिथियम आयन बैटरी को इस मॉड्यूल के साथ लगाते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर जो रेड लाइट है वो जलती है कि नहीं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि मैंने इस बैटरी को इस मॉड्यूल के साथ जोड़ा तो यहाँ पर जो रेड लाइट है वो जलना स्टार्ट हो गई। तो इसका मतलब फ्रेंड्स जो हमारी ये बैटरी है वो अच्छे से चार्ज हो रही है और हमारा जो ये मॉड्यूल है वो भी अच्छे से वर्क कर रहा है। तो फ्रेंड्स आज हमने सीखा कि आप किस तरह से इस TP4056 module को घर पर ही आसानी से तीन से चार रुपये में ठीक कर सकते हो। तो आपको ये video पसंद आई हो तो प्लीज़ एक छोटा सा लाइक कर देना, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना, जिससे हमारी नई video की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो यहाँ पर इस video को एंड करते हैं फ्रेंड्स, और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।